तो चलिए सूपर सिक्सर वे आप ख़बर एंटेटेंबंट वर्ल्ल से जी हाँ इसमें बात होगी यह रिश्टा क्या कहलाता है पेम हिना खान की जी हाँ आखे हिना खान क्यों है सुर्क्यों में और राकी सावंत का क्या है से सीन रिपोर्ट करें अरे तुम मुम्रा करके आई तो तुम ऐसे कबड़े क्यों पहन रही है अरे क्यों ना पहने ड्रामा क्वीन राखी सावंत एक बार फिर सुर्खियों में है और उसकी वज़ा है हिना खान और उनकी एड्रस आखिर बावाल क्या है आगे आपको बताएंगे पहले एड्रस देख लीज़े सोशल मीडिया पर एड्रस की एड्रस खूब चर्चा में है कोई इस रड्रस की तारीफ कर रहा है तो कोई इसी ड्रस को ले कर गर ना को छोल कर रहा है अब हाल ही में टीवी एक्टरस सिना खान ने इस ड्रेस में कुछ फोटोज और वीडियो शेयर किये जिनमें वो काफी ग्लामरस नजर आ रही है इन तस्वीरों के सामने आने के बाद सोशल मीडिया यूजर सिना खान को खरी खोटी सुना रहे हैं उनका कहना है कि जब एक्टरस को ऐसे ही कपड़े पहनने थे तो उनको उमराह जाने की क्या जरूरत थी दरसल हाल ही में एक्टरस हिना खान ने अपने इंस्ट्राग्राम अकाउंट से ये ड्रेस पहने कुछ तस्वीरियों और वीडियो शेयर की है इन तस्वीरों में हिना खान रेड कलर की नेटेट बैकलिस ड्रेस पहने हुए नजर आ रही है ये ड्रेस काफी ट्रांस्पेरंट है हिना का ये आउट्फिट पूरी तरह से बैकलिस है रेड कलर की डॉक लिप्स्रिक के साथ एक्टरस ने अपने बालों का बन बनाया हुआ है जो उन पर काफी जच रहा है हिना खान की ये तस्वीरे सोशल मीडिया पर खूब वैरल हो रही है एक्टरस का ये लुग देखकर एक योजर ने कमेंच करते हुए लिखा कि रमजान के महीने में ऐसे कपड़े पहन रही हो अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा तो वहीं एक योजर ने लिखा कि आपका उमरा पर जाने का कोई फाइदा नहीं दरसल हिना खान हाल ही में उमरा करने के लिए मक्का गई थी इस दोरान उन्होंने वहां से तमाम फोटोज और वीडियो पोस्ट किये थे वहां से आने के बाद उन्होंने एक फोटो शूट का वीडियो शेयर किया जिसके बाद लोग उनके खिलाफ हो गए बस फिर क्या था राकी सावन भी इस बवाल में कूद गई हिना खान की सपोर्ट में आकर लोगों को च्छम कर लताड़ा बता दे कि हिना खान टीवी सीरियल ये रिश्टा क्या कहलाता है में अक्षरा का किरदार निभा कर लाइम लाइट में आई किरदार में हिना को दर्शकों से बेशुमार प्यार मिला इसके अलावा हिना कई रियालिटी शोज का भी हिस्सा रह चुकी है एक्टरेस सोशल मीडिया पर काफे एक्टिव रहती है और आए दिन अपने फोटोज और वीडियोज अपने फैंस के साथ शेयर करती रहती है Team NewsNation